नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल द्योजी के ट्रिक्स में तो दोस्तों हम लोग आपर अमेशा की तरह हिंदी का फूल टेस लगाएंगे जहाँ पर आपके 60 मातपूर प्रसने और यहाँ पर हमने प्लेलिस्ट बना दिया है वहाँ पर आप बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें सेयर भी कर दें और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो चलते हैं और आज की टेस्ट में देखना है कि आप लोगों को कितने यहाँ पर इसकोर जा सकता है चलिए आपका पह जवाब क्या हो जाएगा तो याद रखिए कि हम लोग कंठ और तालू की सह चलिए और तालू यहाँ पर और पूछा है आदिका उच्छा नुरस्थान किस से होता है टू का जबाब दीजी यहाँ पर इसका जो हम लोग लेते हैं आर्था तू चालन जो होता है किस से होता है तो टू का उप्सन राइट आपको हो जगे आपकर C नमबर आपके तालब से होता है किससे होता है तालब भी से होता है याद रखीएगा ठीक है चलिए नेस कोश्चन आपसे अगला पुछा गया है कि वर्तनी की दरश्टी से सुद्ध सब्द का चैन करना है यहां पर आपका अनुगरहित लिखा है और जो अनुगरहित लिखा है सही किस प्रकास से लिखा जाता है चलिए यहाँ पर जवाब आपका सही हो जाएगा option right यहाँ पर b number अनुगरहित इस प्रकास से आपका लिखते हैं ठीके अनुगरहित option आपका b हो जाएगा चलिए यहाँ पर नेस कोश्चन के राप से किस अब्द की वर्तनी असुद्ध है यहाँ पर असुद्ध वर्तनी पूछा है और असुद्ध वर्तनी जो आपकी हो जाएगी आपकी कौन सी हो जाएगी सही जो आपकी कैसिक्तिया असुद वर्तनी है वो आपकी छिद्रन वेसी ठीके छिद्रन वेसी में जो आपका ये वाला सा है ना यहाँ पर आपका ये वाला सा आपका बनता है याद रखिएगा ठीके तो इस प्रकास इसको सही किया जाएगा नेस्स कोश्चन वाका उच्चारन इस्थान है वाका उच्चारन इस्थान क्या है भई फाइप का जवाब क्या हो जाएगा तो वही वाका उच्चारन इस्थान हो जाएगा दन्तोस्ट क्या हो जाएगा दन्त दनोस्ट आपसन राइट आपका सी दन्तोस्ट हो जाएगा ठी ठीके चलिए next question आपसे एकला है कि निमनिकित में से कौन सा सब्द जातिवाचक संग्या है चलिए यहां पर जाति आपको बताना है और जाति यहां पर आपकी कौन सी हो जाएगी six का जवाब दीजे यहां पर देख सकते हैं जो आपकी कह सकते हैं जातिवाचक है वो आपकी य होती है आपकी जाती होती है ठीक है क्या होती है जाती होती है और यहां पर कह सकते हैं कर्मचारी है ना कर्मचारी कह सकते हैं तो यहां पर थोड़ा सा डाउट आ रहा है कर्मचारी तो यहां पर कह सकते हैं कर्मचारी को भी यहां पर एड़ कर सकते हैं ठीक है लेकिन 100% इसलि थोड़ी सित्रूटी यहां पर देखा जाए तो कर सकते थी इसको ठीके लेकिन 100% इसलिए नहीं माननिता दी गई है क्यों कर्मचारी सब के अलब के अलग-अलग होते हैं यहां पर मानना चाहें तो मान सकते हैं यह तो आपकी एकजाम की इसाब से कि एकजाम में किस प्रकार का प्रस्ण आता है हाँ अगर एकजाम में आता है तो आपको परवत ही लगाना पड़ेगा ठीके जो कि आपका 100% सुद्ध है चलिए नेस कोश्चन गाय कौन सी संग्या है सेवन के जवाब दीजे तो गाय आपका हो जाएगा, जाती वाचक संग्या हो जाएगा क्या हो जाएगा? का आपका सरुनाम है ठीके तो आपसन रेट आपके यहां पर भी हो जाएगा पुरुस वाचक सरुनाम आपका यहां पर हो जाएगा नेस्ट कोशन कि निम्लिकित में से कौन सा कौन पुरुस वाचक सरुनाम है कौन पुरुस वाचक सरुनाम है नाइन का जवाब क्या हो जाए तो देख सकते हैं है आपका Nine का Shankar right आपका जो हो जाएगा वह आपका a.inky कास सब्स्थे पूर्चक सरनाम है जबकि कोई आपका निश्चित वाचक सरनाम क्या जू आपका प्रस्ण वाचक है और जो है यहाँ सब्सक्राइब का संबंद वाचक है ठीक है सब्सक्राइब करेंगे जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस ब्याकरनात्म कोटी का है जैसा जो सब्सक्राइब किस परकार का है जैसको हम बोलेंगे कि आपका यहाँ पर विसेस्ट हो जाएगा Secondly ग्यारक अप्सन आपका A हो जाएगा ये आपको कह सकते हैं संगया सरुनाम की विशेष्टा का बोध हो उसे हम लोग विशेष्ण कराते हैं ठीके तो जैसा आपका यहां पर विशेष्ण का काम करेगा नेस्कोष्टन विराम चिन्नों की दर्ष्टी से कौन सा वाक्य सुद्ध है कौन सा वाक्य सुद्ध है तो देखते हैं यहां पर आपका सुद्ध वाक्य होगा कि सभी एक साथ चिलला उठे हम भी चलेंगे हम भी चलेंगे common नहीं लगाए भाई यहाँ पर जो आपका answer आपका देखी B number है कि सभी एक साथ चिला उठे फिर इसको आपको थोड़ा रुखना पड़ेगा जो की common लगा है हम भी चलेंगी यह आपका right answer आपका B सही हो जाएगा ठीके समझ में आया चलें next question आपसे एकला पुछा गया है कि किरिया के मूल रूप को क्या कहते हैं किरिया के मूल रूप को क्या कहते हैं तेरा का option right आपको क्या हो जाएगा तो option right आपका हो जाएगा यहाँ पर C number किरिया के मूल रूप को धातु कहते हैं ठीके क्या कहते हैं धात बोलते हैं option right आपका c सही हो जाएगा next question लिंग की दरश्टी से सुद्धवा के कौन सा है बताइए लिंग की दरश्टी से सुद्धवा के कौन सा हो जाएगा चौदा की जवाब चलिए यहां पर लिंग की दरश्टी से सुद्धवा के जवाब का हो जाएगा वह आपका हो जाएगा option right यहां पर B आपकी नाक कट गई option B आपकी नाक कट गई तो मेरा पुष्टक अच्छा है नहीं होता है मेरी पुष्टक अच्छी है तो कहीं न कहीं गलती है तो B नमबर आपका सही है मेरी नाक कट गई ठीक है चलिए next question आपका अगला है कि जो सब्द क्रिया की विसेष्टा बताएं उसे क्या कहते हैं जो स question आपसे एकला पूछा गया है कि वह एक सब्ताह बाद आएगा वह एक सब्ताह बाद आएगा इस वाकि में कौन सा सब्द क्रिया विसेष्ट है चलिए क्रिया विसेष्टा आपसे पूछा है यहाँ पर 16 नमबर के जवाब दीजिए तो यहाँ पर आपका बाद हो जाएग बिल्ली तो बिल्ली का पूर्लिंग होता है बिलाओ क्या होता है बैई 17 आपका बी हो जाएगा बिल्ली का होता है क्या होता है बिलाओ होता है ठीक है चलिए अगला जवाब है किने में से कौन सा वाकि असुद्ध है चलिए अठारक जवाब दीजिए असुद्ध वाकि धारक जवाब चलिए कहरा आपसे यहां पर जो की option आपका ए है वे वापिस लौट आए वे वापिस लौट आए तो यहां पर वे लौट आए बहुत जब लौट ना है और वापस है दोनों एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं तो इसलिए यहां पर आपका हो जाएगा कि वे जलती था इसका जो सुद्ध हो जाएगा वे लौट आए है ना साथ में आपका वापस को इसमें वापस लौट एक साथ नहीं होना चाहिए नेस कोशन आपको दिया है कि निम्रिकित कतनों पर विचार कीजिए सही उत्तर चुनिए अकरांत था अकरांत पुर्लिंग सब्द लगा कर स्ट्रिलिंग बनायता है तो यहाँ पर जो बात सही है दोनों की पॉइंट आपकी बात सही था ठीक है यह दोनों इस पॉइंट आपके सही है नेस कोशन आप सेगला है कि मुझे आपकी हास्ताच्छा चाहिए इस वाकी में हास्ताच्छा सब्द का बहुवचन बत आना है कि होता ही है आल्डेडि तो नित्य बहुवचन मता नहीं तो उपर भी लिखा है लेकिन नित्व आताथ फोकस इस पर करवा रहा है तो सी नमबर आपके यहां पर सही हो जाएगा नित्व पर कोरणना है ठीके अगला है कि वहां काम बहुत ढंग से करते हैं वाकिका काल 25 न Judith किस जवाब दीजिए शब्ट यहां पर आपका जो Hm this की जवाब दीजिये सुद्धि में कांसव हो जैगा जले नपर आपका सुद्धिवाप का अपका देखते हैं आपर सत्र मैधान से दोड़ खड़ा हुआ नहीं सत्रु मैदान से भाग खड़ा हुआ option right आपका बी यह आपका यहां पर कह रहे सकते हैं कि सही आपका हो जाएगा ठीके 22 को option right आपका बी सही हो जाएगा ठीके चलिए next question आपसे एकला पूछा गया है कि कुरसी पर master जी बैठे हैं इस वाकि में कुरसी सब पर कुरसी पर है ना तो इसकी हिसाब से देखा जाए तो option right आपका क्या हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आधिकरण में पर है ना तो option right आपका क्या हो जाएगा डी हो जाएगा क्या हो जाएगा डी हो जाएगा क्योंकि होता है में कॉमा पर होता है इसका ठीके ना चलिए next question आपका है चारपाई सब्द है चारपाई सब्द है तो किस प्रकार का सब्द है चारपाई कैसे है तो चार पाई आपका यहां पर हो जाएगा योग रूट सब्द योग रूट सब्द हो जाएगा चार पाई हुए सब्द होते हैं जिनका आर्थ स्वारी कैसे कि योग रूट सब्द होते हैं जिनका भी से सर्थ होता है चार पैर है जिसकी उसे बोलते हैं हम चार पाई ठीक है त तो उन का हो जाएगा, option right आपका 25 का D हो जाएगा, ऊरूण हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ओरूण हो जाएगा, ठीके, चलिए, next question आप से गला है, कि एक तत्सम सब्द है, 26 में पूछा है, एक तत्सम सब्द है, यहाँ पर कौन सा है, तो यहाँ पर 26 का option right आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा C number डाकिनी ठीके डाकिनी यह आपका कह सकते हैं यह आपका जो तर्सम सद्धा आपके यहाँ पर हो जाएगा डाकनी एक तस्म है जिसका आर्थ होता है डाइन ठीक है इसका जो तदबह होता है आपका डाइन होता है याद रखेगा नेश कोश्चन आप से एकला पूछा गया है किन्यमने में से कौन सा सब्द तदबह है कौन सा सब्द तदबह है 27 जवाब देजे चलिए यहां पर सब्द तदबह है 29 जवाब देजे प्रत्ति कहां होता हैज सब्दान से सबसे आपके अर्थ में विसीज परिवर्तन लाता है, option right आपका यहाँ पर A हो जाएगा प्रत्य जो आपका है एक सब्द्यान से, ठीके, next question, अनभिग का विलोम बताएए, अनभिग का विलोम क्या होता है, तो अनभिग का विलोम हो जाएगा, option right आपके यहाँ पर B हो जाएगा, अभिग हो जाएगा, ठीके क्या हो जाएगा, अभिग हो जाएगा, अगला है कि अपकार का उपकार से वही सम्मंद है, जो आवाहन का सम्मंद है, अथाथ अपकार का उपकार होता है, आपको पता है कि विलोम है इसका, तो आवाहन का जो विलोम यहाँ पर हो जाएगा, व आनके पर्यावाची में। वसन में कपड़ा चीर पट अंबर वस्त होता है प्रभा में चमक जूत दीपत सोबा आधी होता है ठीक है नेस्ट कोईशन कहाते है कि इन में से कौन सा सब्द कृष्णा का परयावाची है कृष्णा का परयावाची आपसे पूछा है यहां पर देख सकते हैं ऑप्शन GB2 का अर्थ नहीं है गो का अर्थ नहीं है 34 जवाब दीजै यहां पर आपका गो सब्ध का अर्थ यहां पर आपको खाले इस्थान बनना है असक्त का अर्थ आपको बताना है जो कि समरूपी बिनार्थक सब्द हैं तो 35 को उप्षन राइट आपको यहां पर B कि असक्त का अर्थ विरक्त होता है परंतु असक्त का अर्थ सक्त विहीन होता है यह समरूपी बिनार्थक सब्दाथात दोनों ही आपके कह सकते हैं समरूपी भिनाथख हैं ठीके अगला है कि जिसे प्रमाट द्वारा सिद्धना किया जा सके उसके लिए सई सब्द बताईए 36 का सई जवाब बताई जिसे प्रमाट द्वारा सिद्धना किया जा सके उसे अप प्रमे बोलते हैं आप्प्सनराइट आप कर सी हो जाएगा अब प्रिमें बोलते हैं अब प्रिमें बोलते हैं उससे क्या कहते हैं 37 का जवाब दीजिए तो 37 को option right अप कब भी हो जाएगा अभूत पूर्व क्या हो जाएगा अभूत पूर हो जाएगा ठीके अगला है कि दिये गए चार वाकियों में से एक हिंदी ब्याकरण वाकि रचना के अमसार सुद्ध नहीं है सही विकल्प का चुनाओ करें 38 का सही जवाब दीजिए यहाँ पर तो 38 का सही जवाब क्या हो जाएगा चलिए यहाँ पर देखते हैं एक सुद्ध नहीं है तो हम तो आज भी उसका इंतियार कर रहे हैं अच्छा वहाँ आज तक कोई नहीं गया जल्दी करो 8 बजने को सिर्फ 10 मिनट है यहाँ पर C नमबर आपका थोड़ा सा डिस्टर्व है ठीक है यहाँ पर 38 वाले में और देखा जाए कि यहाँ पर हो जाएगा 8 बजने में सिर्फ 10 मिनट है 8 बजने में इस प्रकास से सुद्ध होना चाहिए था ठीक है नेस कोचर आपका आपका दिया है यहाँ पर जो संदिवी चीद करना है भूधर्व का संदिवी चीद बताइए भूधर्व का संदिवी चीद क्या हो जाएगा तो इसका हो जाएगा भूधन उर्द यह आरा आपका हो जाएगा option right up कब B ठीक है भूधन उर्ध हो जाएगा 49 option right up कब B हो जाएगा ठीक है इसमें दीर स्वर संदी आपके यहां पर प्रयोग किया गया है भाई भी सर्ग मत लगाईएगा ठीक है चलिए दोंदर समास में कौन सा पद प्रधान होता है दोंदर समास में कौन सा पद प्रधान होता है चालिस के जवाब दीजे तो भाई बिल्कुल इजी कोश्चन आपके लिए है बिल्कुल सही है जवाब बिल्कुल सही है दोनों पद आपके यहां पर क्या होते हैं प्रधान होते हैं option आप कह सकते हैं कि प्रसुत्तम हो गया, देशाटन हो गया, कुलशेष हो गया, यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा D number, धर्म ब्रष्ट, धर्म से ब्रष्ट यह आपका कह सकते हैं, आपा दान में आजाएगा, ठीके, आपा दान में आपका आजाएगा, नेस्ट कोश्चन 42 नमबर निम्न में से मिस्त रुवाक की बताईए मिस्त रुवाक की आपसे पूछा है और मिस्त रुवाक की में कुछ आपकी पहँचान होती है यहाँ पर आपका जो हीवा घर से निकला वर्सा होने लगी option D यह आपका miss रुवाक की आपका हो जाएगा ठीक है D number next question कि निम्न वाक्यों में से सुद्धवाक के पहचानिये 43 के जवाब तो सुद्धवाक के जवाब का हो जाएगा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा चलिए यहाँ पर 43 का option right देखते हैं आपका आसमान को घने बादल चाय हुए है आसमान पर घने बादल चाय हुए है आसमान से घने बादल चाय हुए है आसमान में option आपका यहाँ पर D सही हो जाएगा आसमान में में सब्ध आपका होगा आसमान में घने बादल चाय हुए है option right आपका 43 के यहाँ पर आपका D सही हो जाएगा ठीक है में सब्द लगेगा अगला है कि निम्लिकित में से कौन सा वाकी सुद्द 44 के जवाब दीजे सुद्द वाक की जवाब का हो जाएगा कौन सा हो जाएगा चलते हैं आपर देखते हैं इसका जवाब आ रहा है चले 44 का option right आपका जो हो जाएगा वह आपका हो जाएगा देखते हैं मैंने पार्टी में 8-10 रसगुल्ला खाया प्रेम का मूल आंका नहीं और इसमें option आपका B सही हो जाएगा ठीके अगला है कि प्रस्ण में प्रियुक्त रस के लिए सही विकल्प चुनिए एक हक मरग मद्वकर सैनी तुम देखी सीता मरग नहीं इसका तो आप लोग जानते हैं वह पहले से आई स्कूल में आपने पड़ा होगा तो यहां पर आ यह नेस कोईशन आपसे एकला है कि मात्रा करम की द्रस्टी से दोहा के ठीक विपरीत पढ़ने वाले चंद करना मताई है तो वही दोहा का विपरीत हमने आपको बहुत बार रटाया होगा कि दोहे का जो विपरीत होता है वो आपका सोर्था होता है ठीके option रैट आपका C हो तो यहाँ पर आपका जो दिया है authorization later with specimen signature of the bearers यहाँ पर इसका हिंदी अनुवात क्या हो जाएगा 47 तो इसका हिंदी हो जाएगा option A कि वाहक के नमूना हस्ताचर वाला प्रदिकरण पत्र option आपका A सही हो जाएगा ठीके चलिए नेस कोईशन आपका अगला है ले चला साथ म तो यहाँ पर आपका जवाब आपको कुछ मिल चुका है जेओं मिल गया है ना कि आपने पड़ा होगा जन जानो मन मानो जेओं ऐसे होते हैं यह आपका बी हो जाएगा अगला है कि उसी तपस्वी से लंबे थे देओदार दो चार खड़े में अरंकार बताईए तो 49 का जवाब क्या हो जाएगा तो 49 का अप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर प्रतीप अलंकार ठीके रट लिजे दो तीन कोश्चन आपके हैं तो यहाँ पर कहते हैं तो इस प showclets of the champ अगिए और दो चाइगा और जाब हो जाएगा और छो आपका हो जाएगा अप्सन राइट कौन सा हो जाएगा हमने आपके देलात है कि मुहारा में लास्ट मिन्ना होता है 99% और दात खट्टे करना यह आपको यहाँ पर मुहारा हो जाएगा एक क्यों का option right up का B हो जाएगा मुहारा आपको बता है मुहारा लोकोक्ति में यही आपका difference होता है last मिन्ना आपको सब्दे देखने को मिला है अगला है कि यहाँ पर आपका जो लोकोक्ति का सघी अर्थ आपका है कि आगे कुएं पीछे खाई इसको बताइए सही जवाब क्या हो जाएगा 92 में तो आगे कुएं पीछे खाई इसका सघी जवाब हो जाएगा option आपका यह हो जाएगा दोनो और विपत्ती होना अगला है कि किसी अधिकारी को पत्र लिखना हो तो संबोधन किया जाता है अगर किसी अधिकारी को पत्र लिखना है तो भाई क्या संबोधन आप देंगे तिरपन का जवाब दीजे तो यहाँ पर आपका तिरपन का सही जवाब हो जाएगा आपका ए नमबर मानी महोदे जी ठीक है उप्सन राइट आपका ए सही हो जाएगा ठीक है अगला यहाँ पर गद्यांस है और गद्यांस को हम लोग स्किप करते हैं आते हैं आपके टेस्ट में और गद्यांस को आप जरूर बताते हैं और चली यहाँ पर कोशन दिया है कि निम्लिकित बोलियों में पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है पूर्वी हिंदी की बोली आपकी कौन सी नहीं है आपर 57 के जवाब दीजे तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं पूर्वी हिंदी में ओधी होती है 36 गड़ी होती है बगहीली होती है था अबी C वाली ट्रिक है ना बिल्कुत सही है C नमबर आपका भोजपूरी आपकी कैसकते हैं पूर्वी हिंदी में आपकी नहीं आती है चली 58 के जवाब पूछा गया है कि पंजाब में हिंदी का प्रचार किस ने किया था पंजाब में हिंदी का प्रचार किस ने किया था ठावन का जवाब दीजे चलिए ठावन का जवाब हो जाएगा option right आपका B यहाँ पर आपके स्रद्धा राम फिल लौरी ठीक है option आपका B स्रद्धा राम फिल लौरी ने पंजाब में हिंदी का प्रचार किया था 59 के जवाब देना है कि निम्रिकित में से किस मुसलमान कभी की रचना प्रेम चिनगारी है प्रेम चिनगारी पूछा है भाई प्रेम 25 मत बोल देना ठीक है प्रेम चिनगारी तो उनसट का उप्षन राइट यहाँ पर जवाब हो जागा कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छुट और किसी बोली का पुट ना मिले पंक्ती किस लेखकी है यह जो पंक्ती है यह किस ने लिखा है रट लीजी यह कोशन आपका आया भी है कई बार आया है 60 का जवाब हो जागा option राइट बी आपके मुंसी इसा अल्ला खा ठीके यह आपका जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा ठीके प्रेंस यहाँ पर आप लोगों ने 60 प्रस्ट में कितना स्कोर किया है आप लोग कमेंट बाक्स में कमेंट जरू करिए और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो भाई प्लीच लाइक जरूर कर दिए